हाय हेलो, कैसे हो आप लोग? आज हम लोग बात करेंगे covid 19 की vaccine के बारे में। जानेंगे कि ये जो vaccine है ये कब तक आएंगी और जब ये आएंगी क्या उस समय हमें सच में इन vaccine की ज़रूरत होगी। चलिए देखते हैं। मैंने ऑलरेडी कौन-कौन सी vaccine पर काम चल रहा है, किस टाइप की ये vaccine है, कैसे ये वर्क करती हैं, इसके ऊपर एक वीडियो बना रखी है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देख रखी है, लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, नहीं तो आप नीचे चेक कर लें। अब आते हैं सवाल पर कि ये जो vaccine है ये कब तक आएंगी। Now according to latest data, Russia की जो vaccine है वो अगले आने वाले कुछ हफ्तों में मार्केट में आने वाली है। तो इन that case Russia के पास इस महामारी के लिए सबसे पहले vaccine होगी, मतलब कि उनके देश के लोगों को सबसे पहले सुरक्षा मिलेगी, स्कूल कॉलेजेस खुल जाएंगे और जो इनकी इकोनॉमी है वो अपनी पटरी पर आ जाएगी। और देशों की बात करें तो और देश भी लगे हुए हैं vaccine को डेवलप करने में, बट अभी उन vaccine को मार्केट में आने में समय लगेगा, लगभग नवंबर, दिसंबर या फिर जनवरी। तो इन that case देखा जाए हम लोग तब तक क्या covid 19 से बच पाएंगे? मुझे तो नहीं लगता। Oh, no! जिस हिसाब से ये महामारी फैल रही है, हमारे देश में इन्फेक्शन बढ़ रहा है, उस हिसाब से देखा जाए तो नवंबर तक शायद हम में से हर कोई इस महामारी से इन्फेक्टेड हो चुका होगा। हालांकि कई लोगों को पता ही नहीं चलेगा, क्यों? क्योंकि 85-86% लोगों को पता ही नहीं चलता, उनमें कोई सिम्टम्स डेवलप ही नहीं होते, तो सब बीमार हो चुके हैं। अब जब vaccine आएगी तो क्या उस vaccine की हमें ज़रूरत है? तो यहाँ पर आप पहले vaccine की जो कार्य प्रणाली है, किस हिसाब से ये वर्क करती है, इसको समझ लीजिए। Vaccine कुछ नहीं है, वायरस का एक हिस्सा है, आपके शरीर में डाला जाता है ताकि आपका शरीर उसको पहचान पाए और उसके खिलाफ एंटीबॉडीज़ बना पाए, ताकि भविष्य में अगर रियल वायरस आपको इन्फेक्ट करे तो आपका शरीर पहले से तैयार हो, पहले से ट्रेंड हो। आप इसको ऐसे समझ सकते हो, लेट सपोज एक लोगों का समूह है जिसमें कुछ आतंकवादी छुपे हुए हैं। अब सरकार पुलिस से कहती है कि आप जाइए और इनमें से आतंकवादियों को ढूंढिए और उनको जेल में डालिए। अब चूंकि आतंकवादी भी तो इंसान की तरह दिखते हैं, अब पुलिस जाती है, उनको कुछ समझ में तो आता नहीं है, जो उनको लगता है वो उनको पकड़ लेते हैं और जेल में डाल देते हैं। तो ऐसे केस में कुछ आतंकवादी बच जाते हैं और कुछ या मैक्सिमम जो सही लोग हैं वो जेल में होते हैं। तो सरकार को पता चलता है कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो चुकी है, तो क्या करती है सरकार, एक स्पेशल फोर्स को, इंटेलिजेंस ब्यूरो को भेजती है, जो कि वहाँ पर जाके एक एक आतंकवादी को ढूंढते हैं और उनको निकाल के जेल में डाल देते हैं। तो यहाँ पर हमारा शरीर भी कुछ ऐसा ही करता है, जब वायरस किसी हेल्दी सेल को इन्वेड करता है तो जो हमारा प्राइमरी लाइन ऑफ डिफेंस है वो इन्वेडेड सेल और एक हेल्दी सेल में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाता। तो ऐसे केस में वो इन्वेडेड सेल के साथ साथ हमारे हज़ारों लाखों हेल्दी सेल को भी मार देता है। जब एंटीबॉडीज़ बनती है वायरस के लिए, तब जाके इम्यून सिस्टम आइडेंटिफाई कर पाता है और तब जाके ये जो वायरस है ये मरता है, ख़त्म होता है। अगर एक बार वायरस ने अटैक कर दिया, हमारे शरीर को पता चल गया, हमारे शरीर को एंटीबॉडीज़ मिल गई जो कि आइडेंटिफाई कर सकती हैं कि कौन सा आतंकवादी है, कौन सा नॉर्मल है, तो उसके बाद जब फिर से वो वायरस अटैक करता है तो हमारा शरीर उसको प्राइमरी लाइन मतलब कि पहले ही ख़त्म कर देता है। तो इस तरीके से ये जो एंटीबॉडीज़ हैं ये हमारी फ्यूचर में वायरस के खिलाफ लड़ने में मदद करती हैं। अब vaccine क्या काम करती है? Vaccine हमारे शरीर को ट्रेन करती है। जैसे कि मिलिट्री की एक्सरसाइजेज होती हैं, आईबी की एक्सरसाइजेज होती हैं, जहाँ पर एक डमी मिलिटेंट को रखा जाता है और आईबी उसको ट्रेस करती है, उसको पहचानती है और उसको नॉक करती है। ऐसे ही vaccine हमारे शरीर में एक dummy virus रखती है, हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो उससे लड़ता है, एंटीबॉडीज़ बनाता है और उसको नॉकआउट करता है। अब इससे फ़ायदा क्या हुआ? फ़ायदा ये हुआ कि फ्यूचर में जब कोई रियल वायरस हमारे शरीर में आता है तो हमारे शरीर में पहले से एंटीबॉडीज़ होती हैं, पहले से आईबी घूम रही होती है, तो आईबी उसको आइडेंटिफाई कर लेती है और तुरंत नॉक। अब सवाल ये बनता है कि अगर मुझे इन्फेक्शन हो चुका है, मतलब कि जब मेरा शरीर एक रियल वायरस से लड़ चुका है और उसके लिए एंटीबॉडीज़ बना चुका है, तो क्या मुझे dummy virus की ज़रूरत है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हाँ, यहाँ पर एक बात है कि ये जो सार्स कोव टू नामक वायरस है covid 19 का, ये एक आर एन ए virus है, मतलब कि एक बहरूपिया वायरस है। इसका मतलब ये हो गया कि कुछ समय पहले ये आपको मेरी तरह दिख रहा होगा, अगले हफ्ते ये आपको परवल शर्मा, शर्मा जी टेक्निकल, अगले महीने ये आपको हितेश भाई टेक्निकल दोस्त की तरह दिखेगा। लेट सपोज पहले मैंने अटैक किया तो आपका शरीर ट्रेन हो गया, भविष्य में मैं कितने भी अटैक कर लूँ आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। बट let suppose Prabal Sharma ने अटैक कर दिया तो आपका शरीर फिर से कमज़ोर। तो यहाँ पर इसकी काफ़ी सारे स्ट्रेन बन चुके हैं और अगर आपको एक स्ट्रेन ने पहले इन्फेक्ट किया है और आपके शरीर में उसके लिए एंटीबॉडीज़ बन चुकी हैं, तो भविष्य में अगर वो स्ट्रेन दोबारा से अटैक करे तो आपको कुछ नहीं होने वाला। बट अगर कोई और स्ट्रेन अटैक कर दे तो इन that case फिर वही लंबी कहानी, आपको सर्दी जुकाम होगा, सीने में दर्द होगा, मे बी आप यहाँ पर वेंटिलेटर पर जा सकते हो, सांस लेने में तकलीफ, वही सारी चीज़ें फिर से स्टार्ट हो जाएंगी। अब दोस्तों यहाँ पर सवाल ये बनता है कि क्या हमें नवंबर, दिसंबर या फिर जनवरी में आने वाली vaccine की ज़रूरत होगी? क्यों? क्योंकि देखा जाए तब तक हम में से हर कोई इस महामारी से इन्फेक्टेड हो चुका होगा, हमारे शरीर के अंदर पहले से एंटीबॉडीज़ बन चुकी होंगी। तो क्या नवंबर में, दिसंबर में या फिर जनवरी में या फिर फरवरी में हमें इन vaccine की ज़रूरत होगी?
तो यहाँ पर साफ है, अगर आप पहले से इन्फेक्टेड हो या फिर हो चुके हो तो in that case on scientific report आपको vaccine की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपका शरीर पहले से ट्रेंड है। बट अगर आपको कहीं पहले इन्फेक्शन नहीं हुआ है तो फिर तो आपको vaccine लेनी होगी। और यहाँ पर आंकड़े ये बताते हैं 85% लोगों को तो पता ही नहीं चल पाता कि उनको इन्फेक्शन हुआ था। तो इन that case डर का व्यापार बनेगा, फार्मा कंपनी, सरकार, डॉक्टर्स, हॉस्पिटल सब आपको फोर्स करेंगे कि आप vaccine लो। क्यों? क्योंकि ये एक बहुत बड़ा बिजनेस मॉडल होगा। ऑल्दो vaccine पाँच सौ हज़ार रुपये की होगी, बट जिस मास लेवल पर ये बिकेगी, बांटी जाएगी, सरकार खरीदेगी, उस हिसाब से देखा जाए तो फार्मा कंपनीज यहाँ पर अरबों खरबों का बिजनेस करेंगी। तो कहानी यही है कि vaccine जितनी लेट होगी उतनी ही हमें इसकी ज़रूरत नहीं होगी। तो आप लोगों को ये जो जानकारी है ये कुछ समझ में आई होगी, इसी आशा से मैं अब इस वीडियो एपिसोड को यहीं पर समाप्त करने जा रहा हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आए। अगर पसंद आती है लाइक कर सकते हो, और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो, और अगर सब्सक्राइब कर ही रहे हो तो साथ में जो बेल आइकन है, घंटे वाला जो निशान है, उसको भी बजा देना, ताकि आप लोगों से मेरी कोई फ्यूचर अपडेट, कोई फ्यूचर वीडियो मिस ना हो पाए। नमस्कार, बाय बाय।